उस पछतावे के साथ मत जागिए जिसे आप कल पूरा नहीं कर सके। उस संकल्प के साथ जागिए जिसे आपको आज पूरा करना है। Good morning friends, welcome to online study point. दोस्तों आज है 30 नवंबर, स्टार्ट करते हैं आज के करेन्ट अफेयर्स। और यदि अभी तक आपने चैनल Subscribe नहीं किया तो Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स की वीडियोस मिलती रहे। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें जितने भी आपके फ्रेंड्स गवर्नमेंट एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। इसके अलावा दोस्तों मैं Unacademy पर ही पढ़ाता हूँ, तो Unacademy का लर्निंग ऐप आप प्ले स्टोर से इंस्टॉल करके उसमें Online Study Point सर्च करके फॉलो कर सकते हैं। मैं अपने Unacademy प्रोफाइल के लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया, तो उस लिंक को डायरेक्ट क्लिक करके आप फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का करेन्ट अफेयर्स बिना देर के हुए। पहला क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, इस वीडियो को आप आखिरी तक जरूर देखा करें, हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहता है। चलिए, इनमें से कौन सा राज्य अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है? तो ये बन गया दोस्तों हिमाचल प्रदेश। ठीक है, हिमाचल प्रदेश। आपको बता दें कि 28 नवंबर को हिमाचल प्रदेश अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य बन गया है। ठीक है, आपको बता दें कि इस परियोजना के तहत दोस्तों 12 जिला इसमें कमांड सेंटर के साथ शिमला में एक आपातकालीन प्रतिक्रिया केंद्र स्थापित किया गया है। ठीक है, तो ये अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य कौन सा बन गया है? हिमाचल प्रदेश। इसमें दोस्तों आपको बता दें कि जो आपातकालीन प्रतिक्रिया केंद्र है इसमें आपातकालीन सेवा प्रदान करने के लिए पुलिस 100, आग के लिए 101, स्वास्थ्य के लिए 108 और महिला के लिए 1090 हेल्पलाइन नंबरों के साथ एकीकृत इसको किया गया है। ठीक है, इनके साथ ही एकीकृत किया गया है। तो पहला अखिल भारतीय राज्य अखिल भारतीय एकल आपातकालीन नंबर 112 लॉन्च करने वाला पहला राज्य हिमाचल प्रदेश। ठीक है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको आपको जरूर याद रखना है। वीडियो पसंद आया दोस्तों प्लीज़ इस वीडियो को लाइक जरूर कर दें। इस वीडियो में टारगेट है 11,000 लाइक्स का, तो फटाफट वीडियो लाइक कर दीजिए। अगला क्वेश्चन, इनमें से किस फिल्म ने उनचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है? तो इसमें उनचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में दोस्तों गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है डॉन बॉस। ठीक है, ऑप्शन बी डॉन बॉस। आपको बता दें कि डॉन बॉस इन्होंने ये फिल्म जो उनचासवें भारतीय अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में प्रतिष्ठित गोल्डन पीकॉक अवार्ड जीता है। ठीक है, गोल्डन पीकॉक। आपको बता दें कि इस पुरस्कार में निर्माता और निर्देशक के बीच समान रूप से साझा किए जाने के लिए 40 लाख का नगद पुरस्कार, ट्रॉफी और इसमें जो है उद्धरण शामिल है। आपको बता दें दोस्तों कि डॉन बॉस 2019 में इक्यानवे अकादमी पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ विदेशी भाषा फिल्म श्रेणी के लिए यूक्रेन की आधिकारिक प्रस्तुति है। ठीक है, तो ये उनचासवें अंतर्राष्ट्रीय फिल्म समारोह में गोल्डन पीकॉक अवार्ड किसने जीता है? डॉन बॉस। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन थर्ड है दोस्तों, हाल ही में एनएसडीसी के नए चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया, नए अध्यक्ष किसको बनाया गया है? तो ये बनाया गया है ए एम नाइक को। ठीक है, ए एम नाइक को, ऑप्शन सी राइट है। देखिए आपको बता दें कि ए एम नाइक को कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय द्वारा राष्ट्रीय कौशल विकास निगम ठीक है, राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी एनएसडीसी का नया अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। ठीक है, आपको बता दें कि वह लार्सन एंड टूब्रो लिमिटेड के समूह के अध्यक्ष हैं। दोस्तों, आपको बता दें कि एनएसडीसी का उद्देश्य बड़े गुणवत्ता वाले लाभकारी व्यावसायिक संस्थानों के निर्माण में कौशल विकास को बढ़ावा देना है। ठीक है, तो हाल ही में एनएसडीसी यानी राष्ट्रीय कौशल विकास निगम के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? ये नियुक्त किया ए एम नाइक को, या ऑप्शन सी करेक्ट है। क्वेश्चन फोर देख ले दोस्तों, यूपीएससी यानी यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? नियुक्त किया गया अरविंद सक्सेना जी को। ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट है। आपको बता दें कि भारत के राष्ट्रपति जी ने अरविंद सक्सेना को संघ लोक सेवा आयोग यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। उनकी नियुक्ति की अवधि पैंसठ वर्ष की आयु प्राप्त करने या अगले आदेश तक सात अगस्त 2020 तक होगी। ठीक है, तो आपको बता दें कि इनको जो है 2015 में एक सदस्य के रूप में यूपीएससी में शामिल हुए थे। ठीक है, और यूपीएससी में सदस्य के रूप में शामिल होने से पहले वह एविएशन रिसर्च सेंटर के निदेशक के रूप में काम कर रहे थे। तो यूपीएससी के अध्यक्ष चेयरमैन के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? अरविंद सक्सेना को। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। क्वेश्चन फाइव दोस्तों, हाल ही में एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार किसने जीता है? तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन है विजय वर्मा पी राजकुमार। ठीक है, आपको बता दें कि भारतीय नौसेना कमांडर विजय वर्मा और कप्तान पी राजकुमार ने 28 नवंबर 2018 को एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार जीता है। आपको बता दें केरल में विनाशकारी बाढ़ के दौरान उन्हें अपनी निस्वार्थ सेवा और बचाव अभियान में बहादुरी के लिए सम्मानित किया गया था। वो यह पुरस्कार अंग्रेजी भाषा समाचार पत्र द स्ट्रेट्स टाइम्स द्वारा स्थापित है और सिंगापुर में स्थित है। ठीक है, एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार ये जो है अंग्रेजी भाषा समाचार जो द स्ट्रेट्स टाइम्स द्वारा ये सिंगापुर में स्थित है। ठीक है, तो एशियन ऑफ द ईयर पुरस्कार किसने जीता है? विजय वर्मा और पी राजकुमार। ठीक है, ऑप्शन ए करेक्ट है। क्वेश्चन सिक्स देख लेते हैं दोस्तों, भारत ने इन देशों में किसके साथ निर्यात के लिए स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर प्रोटोकॉल पर हस्ताक्षर किए हैं? तो ये इंपॉर्टेंट, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। राइट आंसर इसका ऑप्शन बी चीन। ठीक है, चीन है। भारत और चीन ने निर्यात के लिए आपको बता दें स्वच्छता और निरीक्षण आवश्यकताओं पर एक प्रोटोकॉल हस्ताक्षर किया है। ठीक है, यह प्रोटोकॉल भारत को चीन में मछली भोजन और मछली के तेल का निर्यात शुरू करने में सक्षम करेगा। ठीक है, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन बी चीन राइट है। क्वेश्चन सेवन देख ले दोस्तों, फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष कब मनाया जाता है? उनतीस नवंबर को। ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए, फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष 29 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, 29 नवंबर उन्नीस सौ सैंतालीस को संयुक्त राष्ट्र सभा ने फिलिस्तीन के विभाजन पर इस संकल्प को अपनाया था। ठीक है, संकल्प के तहत आपको बता दें फिलिस्तीन में एक यहूदी राज्य और अरब राज्य की स्थापना के लिए प्रस्ताव किया गया था। तो फिलिस्तीनी जनता के साथ अंतर्राष्ट्रीय एकजुटता दिवस संयुक्त राष्ट्र द्वारा हर वर्ष का मनाया जाता है उनतीस नवंबर को। दोस्तों, सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमिक पर पहला वैश्विक सम्मेलन नवंबर दो अठारह को कहाँ पर आयोजित किया गया था? तो ये किया गया केन्या में। ठीक है, ऑप्शन सी।
देखिए, सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमी पर पहला वैश्विक सम्मेलन केन्या के नैरोबी में आयोजित किया गया था। इस सम्मेलन का आयोजन केन्या ने किया था। कनाडा और जापान सम्मेलन के सह मेजबान थे, ठीक है, कनाडा और जापान, ठीक है। आपको बता दें सम्मेलन समुद्री और तटीय संसाधनों की रक्षा के लिए उनकी पुनः उत्पत्ति में सहायता करने के लिए प्रतिबद्ध है, ठीक है। तो ये सस्टेनेबल ब्लू इकोनॉमी पर पहला वैश्विक सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया गया? केन्या नैरोबी में। क्वेश्चन टेंथ है दोस्तों, इनमें से कौन सा स्थान पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम की मेजबानी करेगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पोर्ट ब्लेयर, ठीक है, ऑप्शन ए पोर्ट ब्लेयर, ठीक है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह के पोर्ट ब्लेयर में 29 नवंबर 2018 को पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम आयोजित की जा, किया गया है। फोरम का उद्देश्य क्या है? इंडोनेशिया के अचे और उत्तरी सुमात्रा प्रांतों के साथ अंडमान और निकोबार द्वीप समूह के बीच वाणिज्यिक और लोक से लोक संबंधों को सुविधाजनक बनाना है, ठीक है। बता दें आपको कि पहला बिजनेस फोरम जुलाई 2018 में इंडोनेशिया में आयोजित किया गया था, ठीक है। तो पहली बार भारत इंडोनेशिया बिजनेस फोरम मेजबानी कहाँ हुआ है? पोर्ट ब्लेयर में। 11 जनवरी 2019 को दो दिवसीय वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? तो किया जाएगा मुंबई में, ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए, मुंबई में दो दिवसीय वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन आयोजित किया जाएगा। यह शिखर सम्मेलन federation of Indian chambers of commerce and industry FICCI के सहयोग से नागरिक उड्डयन मंत्रालय और स्पोर्ट और एयरपोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया द्वारा आयोजित किया गया, ठीक है, किया जाएगा। आपको बता दें शिखर सम्मेलन का विषय क्या है? फ्लाइंग फॉर ऑल, इसमें specially for the next six billion, ठीक है। इसका विषय क्या है? Flying for all specially for the next six billion. तो दो दिवसीय वैश्विक विमानन शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? मुंबई में। क्वेश्चन ट्वेल्थ है दोस्तों, भारत और किस देश के बीच गोवा में कोंकण 2018 अभ्यास शुरू किया गया? यूके, ठीक है, भारत और यूके के बीच। यूनाइटेड किंगडम की रॉयल नेवी और भारतीय नौसेना के मध्य गोवा में कोंकण 2018 अभ्यास शुरू किया गया, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। इसमें आपको बता दें कि रॉयल नेवी का प्रतिनिधित्व M H M S Dragon द्वारा किया गया और भारतीय नौसेना का प्रतिनिधित्व इसमें I N S Kolkata ने किया है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। क्वेश्चन थर्टीन है, बच्चों के लिए भारत का पहला उन्नत व्यक्तिगत रिबोट रोबोट लॉन्च किया गया था, इसका नाम क्या है? इसका नाम है मीको टू, ठीक है, ऑप्शन सी। बच्चों के लिए भारत का पहला उन्नत व्यक्तिगत रोबोट मीको टू लॉन्च किया गया, ठीक है, ये आपको याद रखना है। ये रोबोट बच्चों की शुरुआती शिक्षा और विकास के में माता-पिता की मदद करेगा। अगला क्वेश्चन है, इनमें से किस मंत्रालय ने भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है? तो ये शुरू किया है मानव संसाधन विकास मंत्रालय, ठीक है।
मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने भाषा संगठन, भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है। और आपको बता दें भाषा संगम स्कूलों और शैक्षिक संस्थानों के लिए कार्यक्रम है जो भारतीय भाषाओं में छात्रों को बहुभाषी एक्सपोजर प्रदान करता है। ठीक है? और आपको बता दें कि यह पहल 22 नवंबर को एक भारत श्रेष्ठ भारत के तहत शुरू की गई थी और 21 नवंबर दो अठारह तक ये जारी रहेगी। 21 दिसंबर तक ये जारी रहेगी, ठीक है? 22 नवंबर से ये 21 दिसंबर तक जारी रहेगी। तो किस मंत्रालय ने भाषा संगम नामक एक पहल शुरू की है? मानव संसाधन विकास मंत्रालय। सौभाग्य योजना के तहत भारत के कितने राज्यों में हंड्रेड परसेंट सौ प्रतिशत विद्युतीकरण हासिल किया किया है? किया है आठ, ठीक है? आठ राज्यों ने, एट। देखिए, ऊर्जा और नवीनीकरण ऊर्जा के लिए केंद्रीय राज्य मंत्री आर के सिंह ने आठ राज्यों में सौभाग्य योजना के तहत घरेलू विद्युतीकरण में हंड्रेड परसेंट परिपूर्णता हासिल कर ली है। ये आठ राज्य कौन कौन से हैं? एमपी है, मध्य प्रदेश, त्रिपुरा, बिहार, जम्मू कश्मीर, मिजोरम, सिक्किम, तेलंगाना और पश्चिम बंगाल। ठीक है, सौभाग्य योजना का उद्देश्य देश के सभी शेष परिवारों को बिजली पहुंचाना। ठीक है, तो ये सौभाग्य योजना के तहत भारत के आठ राज्यों ने हंड्रेड परसेंट विद्युतीकरण, सौ प्रतिशत विद्युतीकरण हासिल किया है। अब देख लेते दोस्तों, लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन पूछा था, राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने किसे भारत का नया मुख्य निर्वाचन आयुक्त नियुक्त किया है? सुनील अरोड़ा जी का ऑप्शन सी करेक्ट था। सभी स्टूडेंट ने काफ़ी राइट आंसर लिखा था और डिटेल में लिखा था। ठीक है, अब देख लेते हैं आज का सवाल क्या। आज का सवाल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना है। रक्षा मंत्री निर्मला सीतारमन ने रक्षा में बौद्धिक संपदा अधिकारों में आत्मनिर्भरता बढ़ाने के लिए औपचारिक रूप से कौन सा मिशन शुरू किया है? ऑप्शन दे रखे, फटाफट आपको कमेंट बॉक्स में डिटेल के साथ लिखना है। यदि आपने कल की वीडियो नहीं देखी, जस्ट यहाँ पे देख लिया, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए। वीडियो को लाइक जरूर करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने सभी दोस्तों के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें और कमेंट जरूर करें दोस्तों, सभी ज़्यादा से ज़्यादा लोग। ठीक है, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ दोस्तों। आपका दिन शुभ हो। डेली मॉर्निंग में टाइम निकाल कर आप करेन्ट अफेयर्स के वीडियो जरूर देखा करें। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद, जय भारत।